बेसिक शिक्षा विबाग के जनपद में संचालिट स्कूलों में फर्जी दस्तावेजों पर चार शिक्षक नौकरी करते मिले चारों शिक्षकों पर P.S.A. ने कारेवाही करते हुए उनकी सेवा समाप की है वही चारों शिक्षकों पर FIR दर्च करने के साथ बेतन की रिकवरी के भी आदेश जारी कर दिये है उतरप्रदेश बुलन शहर में फर्जी दस्तावेजों से बेसिक शिक्षा परिशदीय स्कूलों में कस्तुरबा गांदी विद्याले में शिक्षी का शिक्षक नौकरी करते पाए गए थे साथी बेसिक शिक्षा अधिकारी को जनपत के परिशदिय स्कुलों में ऐसे शिक्षकों का पता कर उन पर कड़ी कारवाई करने के आदेश भी शासन ने दिये थे कुछ शिकायते भी मिली थी कि जनपत में फर्जी शिक्षक दस्तावेजों पर कई शिक्षक नौकरी कर रहे हैं के लिए एक आदेश चारी किया था जिस पर अफसरों ने ऐसे शिक्षकों की तलाश की अभी तक चार ऐसे शिक्षक मिले जो फर्जी शेक्षिक दस्तावेजों पर नौकरी कर रहे थे बेसिक शिक्षा अधिकारी के अनुसार दानपूर ब्लॉक सिकंदराबाद ब्लॉक औ और डिबाई ब्लॉक में फर्जी शिक्षक दस्तावेजों पर नौकरी करते मिले इन शिक्षकों की यूपीटेट की मार्कशिट भी फर्जी थी ये सभी फर्जी टीचर लगातार नौकरी कर रहे थे उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री योगी आधित्यनात की इस म काल प्रभाव से सेवा समाप्त करने के साथ उनके खिलाफ एफायार दर्च कराकर वेतन की रिकवरी के आदेश चारी कर दिये हैं सभी ऐसे कई शिक्षक रडार पर है जन्पद में किसी ऐसे शिक्षक को नहीं बक्षा जाएगा जो फर्जी शेक्षिक दस्तावेजों पर नौकरी कर रहे हैं अनपर हम लोग है आहhãर 重ku है और जांच कर दिया है अब उन पर याफ ज़ो है वहली की यार परवाई की जा रहे हैं तो तुरं जो है खंड सिचादेगारी ने जो है अब नर्देश दिये हैं कि इनका जो है बेदन की रेकवरी की जाए